हेलो दोस्तों, मैं प्रशांत आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं कि कैसे आप पता करें कि कोई पार्टिकुलर सपोर्ट लेवल STRONG है या नहीं है। मतलब हम कैसे पता कर सकते हैं कि जिस सपोर्ट लेवल के बेसिस पे हम ट्रेड कर रहे हैं वो सपोर्ट लेवल ब्रेक होगा या नहीं होगा। अगर हमें ये आइडिया मिल जाता है कि जो कोई पार्टिकुलर सपोर्ट लेवल फॉर्म हुआ है वो अगर STRONG है, मतलब हम उसके बेसिस पे ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं और वहाँ पे हमें प्रॉफिट प्रोबेबिलिटी इंक्रीज होता हुआ दिखेगा। लेकिन अगर हमें पता चल जाए कि वो पार्टिकुलर सपोर्ट लेवल STRONG नहीं वीक है, तो हम उसके बेसिस पे क्या करेंगे, बाई साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट नहीं करेंगे, उसके ब्रेक होने का वेट करेंगे। जैसे ब्रेक होगा हम सेल साइड की तरफ एंट्री करके प्रॉफिट बना सकते हैं। मतलब अगर हमें पता चल जाए कि कोई पार्टिकुलर लेवल STRONG है या नहीं है, तो हमारा प्रॉफिट प्रोबेबिलिटी इंक्रीज हो जाएगा, हम आसानी से बाई या सेल करके प्रॉफिट बना सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कैसे पता करें कोई पार्टिकुलर सपोर्ट लेवल STRONG है या नहीं है। तो यहाँ पे हम चार्ट पे आ गए और देख सकते हैं ये जो चार्ट है आपका इन्फोसिस का 15 मिनट टाइम फ्रेम वाला चार्ट। मतलब हम इसका इस्तेमाल किसी भी टाइम फ्रेम में कर सकते हैं, 5 मिनट में कर सकते हैं, 15 मिनट में कर सकते हैं, 1 आवर 1 डे में कर सकते हैं। यानी इसका इस्तेमाल हम intraday trading में भी कर सकते हैं, साथ ही साथ इसका इस्तेमाल हम स्विंग ट्रेडिंग और पोजिशनल ट्रेडिंग में भी कर सकते हैं। यानी जो भी आप ट्रेडिंग करते हैं उसका इस्तेमाल आप यहाँ पे कर सकते हैं। लेकिन सबसे पहले आपको पता करना होगा एक सपोर्ट लेवल, फिर हमें पता करना होगा कि वो पार्टिकुलर सपोर्ट लेवल STRONG है या नहीं है। तो जैसे यहाँ पे देखिए प्राइस आपका नीचे आया, नीचे से ऊपर गया है, और जैसे प्राइस ऊपर गया ये जो हमारे लिए RESISTANCE के रूप में काम कर रहा था वो किस में कन्वर्ट हो जाएगा, वो आपका सपोर्ट के रूप में कन्वर्ट हो जाएगा। अब वापस से प्राइस आपका नीचे आया और इस सपोर्ट लेवल को रिस्पेक्ट करते हुए प्राइस यहाँ से ऊपर गया। अब जब प्राइस यहाँ से ऊपर जा रहा तो हमें ये फाइंड करना होगा कि सपोर्ट लेवल तो यहाँ पे फॉर्म हो गया, लेकिन ये सपोर्ट लेवल आपका STRONG है या फिर वीक है, वो हम कैसे पता कर सकते हैं। उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इससे प्रीवियस जो हाई बना है इसको हमें मार्क करना पड़ेगा। अगर प्राइस ऊपर जा रहा है और यहाँ पे जो हाई बन रहा है इस हाई को ब्रेक करके ऊपर निकल गया, तो यहाँ पे हम क्या कंक्लूजन पे आएंगे, यही कंक्लूजन पे आएंगे कि यहाँ पे बायर्स का दबदबा ज़्यादा है और जो सपोर्ट लेवल बना है वो क्या है, वो STRONG वाला सपोर्ट लेवल है। लेकिन अगर प्राइस आपका ऊपर जा रहा है इस हाई से पहले, यानी इस हाई से नीचे से ही वो नीचे साइड की तरफ आ जाता है, यानी वो फ्रेश हाई नहीं बनाता है और उससे पहले ही वापस से नीचे साइड की तरफ आने लगता है, तो क्या होगा, हम ये मानेंगे कि ये जो सपोर्ट लेवल है आपका कमजोर है। कमजोर होने का मतलब क्या है कि ये सपोर्ट लेवल कभी भी ब्रेक कर सकता है। मतलब अगर प्राइस आपका फ्रेश हाई नहीं बनाता और उससे पहले वापस नीचे आने लगता है, मतलब हम सपोर्ट लेवल के ब्रेक करने का इंतजार करेंगे। और इस सिचुएशन में क्या हुआ, प्राइस आपका ऊपर तो गया, इन दोनों कैंडल पे बायर्स का स्ट्रेंथ दिख रहा है, लेकिन उसके बाद बायर्स का स्ट्रेंथ नहीं दिख रहा। दैट मीन्स टू यहाँ पे आपका हाई बना है और दूसरा हाई यहाँ बनते हुए प्राइस नीचे आ रहा है। That means to lower high pattern का फॉर्मेशन किया। और जैसे ही हमें लोअर हाई पैटर्न का फॉर्मेशन देखने को मिल रहा, हम क्या कंक्लूजन पे आएंगे? सबसे पहला कंक्लूजन, ये जो सपोर्ट लेवल है वो आपका कमजोर है। अब कमजोर है तो क्या हो सकता है, सपोर्ट लेवल कभी भी ब्रेक हो सकता है। अब हम इसके ब्रेक होने का वेट करेंगे, वापस से प्राइस आपका सपोर्ट के करीब आया है। अब इसको ब्रेक किया लेकिन क्लोजिंग इसके नीचे नहीं दे पाया, तो यहाँ पे हम कंफर्मेशन के लिए वेट करेंगे। कैंडल जब क्लोजिंग देगा उसके बाद हम नेक्स्ट कैंडल पे क्या करेंगे, सेल साइड की तरफ जाएंगे। तो यहाँ पे वैसा कुछ नहीं हुआ, फिर से प्राइस आपका ऊपर जाने लग गया। तो यहाँ पे हम एक बार और देखेंगे, एटलीस्ट इस हाई को ब्रेक कर दे तो भी हम यहाँ पे मान लेंगे कि जो सपोर्ट लेवल है वो अपना स्ट्रेंथ गेन कर रहा है, मतलब सपोर्ट लेवल के ब्रेक होने की प्रोबेबिलिटी कम हो जाएगी। लेकिन एटलीस्ट ये जो लोअर हाई पैटर्न बन रहा है उसको ब्रेक करना चाहिए, लेकिन वैसा हुआ नहीं। फिर भी जो लेटेस्ट हाई बना था उससे नीचे अपना हाई बना है, that means to lower high pattern को कंटिन्यू किया है। मतलब यहाँ पे इस सपोर्ट लेवल के ब्रेक होने की प्रोबेबिलिटी और ज़्यादा इंक्रीज हो जाती है। अब अल्टीमेटली प्राइस नीचे आया और इस सपोर्ट लेवल को ब्रेक करके नीचे आया, क्लोजिंग दिया। अगला कैंडल जैसे इसके नीचे ओपन हुआ, यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ अपना एंट्री ले सकते हैं और प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ ही जा रहा है। पहला टारगेट प्राइस हम यहाँ पे रखेंगे जिसको इसने आसानी से हिट कर दिया, और हम ट्रेलिंग एसएल के जरिए कंटिन्यू करेंगे, यानी तो दूसरा टारगेट प्राइस यहाँ पे रखेंगे जो कि इसके करीब आया है। तो आप चाहो तो यहाँ पे प्रॉफिट बुक कर सकते हो, यानी तो ट्रेलिंग एसएल के साथ बने भी रह सकते हो। तो यहाँ पे जो हमने एंट्री लिया है वो देख सकते हैं, हमने एंट्री लिया 1585 के करीब, और अभी जो इसका प्राइस चल रहा है वो काफ़ी नीचे चल रहा है। इसके बाद गैप डाउन भी ओपन हुआ और अभी हम इसके प्राइस की बात करें तो आपका प्राइस और नीचे जा रहा है। अभी आपका 1500 के आसपास ही आपका मूव करता हुआ दिख रहा है अगर हम इसके लेटेस्ट प्राइस की बात करें तो। और देख सकते हैं जो लोअर हाई पैटर्न है, यहाँ पे आपका हाई बना, फिर इससे नीचे यहाँ पे हाई बना, फिर इससे नीचे यहाँ पे हाई बन रहा है, फिर इससे नीचे यहाँ पे हाई बन रहा है। दैट मीन्स टू जो लोअर हाई पैटर्न है वो कंटिन्यूसली चला आ रहा है, और जब तक लोअर हाई पैटर्न कंटिन्यू चलता रहेगा हम चाहे तो अपने टारगेट को ट्रेल करते हुए नीचे ला सकते हैं, यानी ट्रेलिंग एसएल के साथ हम कंटिन्यू बने रह सकते हैं। जैसे ही आपका कोई फ्रेश हाई बनेगा जो कि प्रीवियस हाई को ब्रेक करके ऊपर निकलेगा, तो फिर हम क्या करेंगे, वहां पे हम प्रॉफिट बुक करके निकल सकते हैं, अपने पोजीशंस को इस तरीके से भी होल्ड कर सकते हैं अगर ये पैटर्न कंटिन्यू फॉर्म हो रहा है तो। तो देख सकते हैं हमने कितनी आसानी से लगभग हमने 5% के करीब प्रॉफिट आसानी से बना लिया। अगर आप वीकली बेसिस पे या फिर स्विंग ट्रेडिंग के लिए जाते हैं तो, और इसके बेसिस पे आप चाहो तो intraday trading भी कर सकते हो, बीटीएसटी ट्रेडिंग भी कर सकते हो, वहां पे भी आपको प्रॉफिट मिलता हुआ दिख जाएगा, लेकिन आपको सही टाइम पे और सही जगह पे एंट्री लेना होगा। तो इस तरीके से कितनी आसानी से हमने क्या देख लिया, कि जो हमारा सपोर्ट लेवल है वो STRONG है या नहीं है। और अगर आपको ये पता चल जाएगा तो आप क्या कर सकते हैं, आसानी से बाय साइड की तरफ जाके पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं या फिर सेल साइड की तरफ जाके पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर यहाँ पे प्राइस आपका इस हाई को ब्रेक करके ऊपर निकलता है तो क्या होता है, ये सपोर्ट लेवल हमारा STRONG होता और यहाँ पे वापस से फिर से क्या दिखता, बायर्स का दबदबा दिखता। तो इसके ऊपर भी आप बाय साइड की तरफ एंट्री ले सकते थे, नहीं तो आप वेट करते वापस से जब इस सपोर्ट के करीब आता और यहाँ से रिवर्सल दिखाता तो फिर आप यहाँ पे भी बाई साइड की तरफ आराम से एंट्री ले सकते थे। तो मल्टीपल आपका एंट्री पॉइंट बन जाता और अगर कमजोर है तो इसको ब्रेक करके नीचे गया तो हम सेल साइड की तरफ एंट्री ले सकते थे, जैसा कि यहाँ पे हमने एंट्री लिया। तो इस तरीके मल्टीपल एंट्री पॉइंट बन जाएगा, मल्टीपल प्रॉफिट बनाने का मौका मिल जाएगा। तो यहाँ पे हम आ गए दूसरे एग्जाम्पल पे। दूसरा एग्जाम्पल है हमारा टीसीएस का डेली चार्ट, यानी यहाँ पे हम सबसे पहले 15 मिनट टाइम फ्रेम में देखा, फिर यहाँ पे हम डेली चार्ट पे आ रहे हैं। यहाँ पे आप कोई भी टाइम फ्रेम का इस्तेमाल कर सकते हैं, यहाँ पे इसलिए हमने अलग एग्जाम्पल लिया अलग अलग टाइम फ्रेम में। अब यहाँ पे देखिए ये जो लेवल है वो क्या काम कर रहा है, यहाँ पे RESISTANCE के रूप में काम कर रहा है। प्राइस इसको ब्रेक करके ऊपर निकला, ये आपका SUPPORT के रूप में कन्वर्ट हो गया। अब हमें ये देखना है कि ये जो SUPPORT बना है वो STRONG है या नहीं है, मतलब यहाँ पे जो SUPPORT का फॉर्मेशन हुआ है वो आपका STRONG है या फिर वीक है। ये हमें क्या करना है, ये हमें यहाँ पे फाइंड करना है। ये हम कैसे फाइंड करेंगे, प्राइस आपका ऊपर गया है, SUPPORT के करीब आया, यहाँ से रिवर्सल दिखा है। अब जब रिवर्सल दिखा के प्राइस ऊपर जा रहा है तो हमें क्या देखना है, ये जो हाई फॉर्म किया है इससे ऊपर फ्रेश हाई बना रहा है या नहीं बना रहा। फ्रेश हाई बनेगा दैट मीन्स टू बायर्स का दबदबा है और सपोर्ट लेवल आपका STRONG होगा अगर बायर्स का दबदबा है तो। लेकिन यहाँ पे क्या हुआ, प्राइस ऊपर गया, इससे नीचे आपका हाई फॉर्म किया, that means to lower high pattern का फॉर्मेशन कर रहा है। और लोअर हाई पैटर्न बताया जब भी फॉर्म हो रहा तो सपोर्ट लेवल आपका STRONG नहीं बन सकता, क्योंकि सेलर्स के द्वारा प्रेशर जनरेट किया जा रहा है। पहले सेलर्स आपके यहाँ पे हावी हुए, फिर सेलर्स आपका यहाँ से हावी हुए, फिर प्राइस आपका सपोर्ट के करीब आया, टच नहीं किया लेकिन वापस से ऊपर गया, और एटलीस्ट इस हाई के ऊपर निकलता तो हमें बायर्स में थोड़ा बहुत स्ट्रेंथ भी देखने को मिलता। लेकिन प्रीवियस हाई से भी नीचे अपना हाई बना है, यानी वापस से लोअर हाई पैटर्न का फॉर्मेशन किया है। तो पहले सेलर्स इस एरिया पे हावी थे, अब सेलर्स आपका इस एरिया पे हावी हो गए, मतलब धीरे धीरे सेलर्स अपना एरिया इंक्रीज करते जा रहे हैं और कभी भी इस सपोर्ट लेवल को ब्रेक कर सकते हैं क्योंकि सेलर्स ने अपना अच्छा खासा स्ट्रेंथ दिखाया है। अब हमें क्या पता चल गया, ये जो सपोर्ट लेवल आपका STRONG नहीं वीक है। अब सपोर्ट लेवल जैसे हमें पता चला कि कमजोर है तो हम क्या करेंगे, ब्रेक होने का इंतजार करेंगे। फिर प्राइस आपका नीचे है और जैसे सपोर्ट लेवल को ब्रेक करके इस लोएस्ट पॉइंट को ब्रेक किया, हम यहाँ पे सेल साइड की तरफ एंट्री ले सकते हैं, यानी तो कैंडल क्लोजिंग होने का वेट करेंगे। जैसे कैंडल क्लोजिंग दे, अगला कैंडल ओपन होते ही इस लेवल के आसपास भी हम सेल साइड की तरफ एंट्री लेंगे। और उससे पहले देखिए ये हमारा एक सपोर्ट लेवल के रूप में फॉर्म किया है, तो पहला टारगेट प्राइस हमारा यही होगा और इस टारगेट प्राइस को इसने आसानी से हिट कर दिया है।
अब यहाँ से फिर से प्राइस आपका ऊपर जाना स्टार्ट कर दिया, मतलब हमें देखना होगा कि ये जो सपोर्ट लेवल है ये भी आपका STRONG है या नहीं, इसके बारे में भी हमें इंफॉर्मेशन मिल जाएगा, हम ये भी पता कर सकते हैं। हमें क्या पता करना होगा, प्रीवियस हाई कौन सा बना है, ये हाई बना, इस हाई के ऊपर निकला नहीं, इस हाई के ऊपर नहीं निकल पाया, मतलब ये सपोर्ट लेवल भी आपका क्या है, कमजोर है, ये भी कभी भी ब्रेक हो सकता है। और देखिए अल्टीमेटली सपोर्ट लेवल को ब्रेक किया तो यहाँ पे भी हम सेल साइड की तरफ एंट्री लेके प्रॉफिट बना सकते हैं। तो इस तरीके से आप आसानी से पता कर सकते हैं प्राइस एक्शन को यूज करते हुए और लोअर हाई पैटर्न को यूज करते हुए कि कोई पार्टिकुलर लेवल STRONG है या नहीं है, यानी वो पार्टिकुलर सपोर्ट लेवल ब्रेक होगा या नहीं होगा। तो उम्मीद करते हैं ये सिंपल सा कॉन्सेप्ट लेकिन बहुत ही ज़्यादा इंफॉर्मेटिव है, बहुत ही ज़्यादा यूजफुल है, जो कि मैक्सिमम ट्रेडर्स को कंफ्यूज करता है। As a result maximum trader नुकसान में चले जाते हैं। तो इस तरह का कंफ्यूजन अब आपको ये वीडियो देखने के बाद नहीं होगा। सो, ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करके हमें इंकरेज कीजिए, ताकि इस तरह के और भी इंफॉर्मेटिव वीडियो हम आपके लिए रेगुलर बेसिस पे लाते रहेंगे। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।